नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel talk with Hemraj में। तो दोस्तों, IDBI bank द्वारा PGDBF course के बाद असिस्टेंट मैनेजर ग्रेड ए के कुल 650 पदों की भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिसके फॉर्म 10 अगस्त 2021 से भरना स्टार्ट हो जाएंगे। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको PGDBF course के बारे में बता देता हूं। तो PGDBF course एक साल का होता है, जिसमें से 9 महीने का आपका क्लासरूम कोर्स होता है और 3 महीने का इंटर्नशिप होती है। तो कुल मिलाकर यहाँ 12 महीने का मतलब एक साल का आपका कोर्स होता है PGDBF, जो बैंक ही कराता है। इसके बाद आपको PGDBF certificate दिया जाएगा और साथ में आपको असिस्टेंट मैनेजर ग्रेड ए की पोस्ट पर नियुक्त कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, चलिए हम इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करके इसके बारे में हम डिटेल से जान लेते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, इसके जो फॉर्म भरने की लास्ट डेट है तो 22 अगस्त 2021 रखी गई है। इसके बाद आपको यहाँ पास जोन देखने के लिए मिल जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पास एजुकेशन क्वालिफिकेशन देखने के लिए मिल जाएगा। तो यदि आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है सिक्सटी, सिक्सटी परसेंटेज के साथ तो आप इन पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पास एज जो मांगी गई है तो मिनिमम 21 साल और मैक्सिमम 28 साल यहाँ मांगी गई है। यदि आपकी उम्र 21 से 28 साल के बीच है तो आप इन पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिर इसके बाद आपको यहाँ पास पोस्ट देखने के लिए मिल जाएगा। तो टोटल 650 पोस्ट की भर्ती के लिए ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इसके बाद आपको यहाँ पास एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखने के लिए मिल जाएगा। फिर इसके बाद यहाँ पास आपको यहाँ एज रिलैक्सेशन देखने के लिए मिल जाएगा। तो यदि आप S C S T candidate हैं तो आपको 5 साल की, यदि आप ओ बी सी कैंडिडेट हैं तो 3 साल की, यदि आप पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पास 10 साल की एज में छूट दी जा रही है। इसके बाद आपको यहाँ पास देखने के लिए मिल जाएगा एप्लीकेशन फ़ीस। तो यदि आप एस सी एस टी या पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पास दो सौ रुपये फीस पे करना पड़ेगा। इसके अलावा यदि आप जनरल ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको यहाँ पास एक हज़ार रुपये फीस पे करना पड़ेगा। इसके बाद आपको यहाँ पास इम्पोर्टेंट डेट देखने के लिए मिल जाएगा। तो जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूं कि इसके जो फॉर्म है तो 10 अगस्त 2021 से भरना स्टार्ट हो गए हैं, 22 अगस्त 2021 तक भरे जाएंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पर सिलेक्शन जो होगा तो आपका तो ऑनलाइन टेस्ट और पर्सनल इंटरव्यू के आधार पर किया जाएगा। तो यहाँ आपका जो सिलेबस है तो लॉजिकल रीजनिंग और डीआई आपसे पूछा जाएगा। इसके जो क्वेश्चन रहेंगे तो साठ क्वेश्चन साठ नंबर के।
फिर इंग्लिश लैंग्वेज के आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे चालीस और चालीस नंबर के। फिर है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के यहाँ पर चालीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे चालीस नंबर के। फिर जनरल इकोनॉमी, बैंकिंग अवेयरनेस के साठ क्वेश्चन पूछे जाएंगे साठ नंबर के। टोटल आपको यहाँ पर दो घंटे का समय दिया जाएगा। फिर इसके बाद आपको यहाँ पर सैलरी देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको नौ महीने तक पच्चीस सौ रुपये दिया जाएगा। फिर आपको यहाँ पर तीन मंथ तक दस हज़ार रुपये दिया जाएगा। फिर इसके बाद जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा, final selection assistant manager grade A की पोस्ट पर, तब आपको यहाँ पर छत्तीस हज़ार रुपये पर मंथ दिया जाएगा। फिर ये सैलरी जो है तो बढ़ती जाएगी और सत्रह साल बाद यहाँ पर तिरसठ हज़ार आठ सौ चालीस रुपये हो जाएगी। तो दोस्तों यदि आपके मन में कुछ क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। यदि वीडियो अच्छी लगे तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।